अस्सलाम दोस्तों। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मलिक दौलत और सुल्तान नूरुद्दीन के बारे में। क्या इनके दरमियान जंग होगी? साथ ही बात करेंगे मलिक दौलत की कि मलिक दौलत को कैसे पता चलेगा कि इनके बेटे को बर्नार्ड ने शहीद किया। साथ ही साथ बात करेंगे गजा की। सलाहुद्दीन गजा फतह करने में कामयाब हो जाएंगे। इसके साथ एपिसोड 22 की रेटिंग के बारे में भी बात करेंगे। लिहाजा ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं एपिसोड 22 की। पिछले किसके मुकाबले में एपिसोड नंबर 22 की रेटिंग में मामूली कमी हुई थी और एपिसोड 22 को 4.81 पॉइंट रेटिंग मिली थी। दोस्तों, बात करते हैं गजा की। जब भी सलाहुद्दीन गजा को फतह करने की तैयारी करता है, दरमियान में किसी किस्म की रुकावट खड़ी हो जाती है। इस बार मलिक दौलत गजा के फतह की राह में रुकावट बन गई है। दोस्तों, अगर तारीखी एतबार से देखा जाए, तारीख गजा को फतह कुद्दूस से कुछ अरसा कबल फतह किया गया था, लेकिन इससे पहले मिस्र फतह हो चुका था। लेकिन मिस्र की फतह अभी तक सीरीज में दिखाई नहीं दी, इसलिए हम नहीं समझते कि गजा की फतह फिलहाल दिखाई जाएगी। मिस्र की फतह गजा की फतह से पहले नजर आएगी। सीजन के इख्तिताम पर या सीजन टू के शुरू में गजा की फतह दिखाई जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर अगर बात करते हैं सुल्तान नूरुद्दीन और मलिक दौलत की। बर्नार्ड ने बड़ा खेल खेला और मलिक दौलत को सुल्तान नूरुद्दीन का दुश्मन बना दिया, लेकिन बर्नार्ड का ये खेल सामने आ जाएगा और मलिक महदूद इस खेल को दिखाने में अहम किरदार अदा करेंगे, क्योंकि ट्रेलर में देखा जा सकता है कि सुल्तान नूरुद्दीन ने मलिक महदूद से कहा है कि अगर इस बार झूठ बोला तो इस बार इसका सर उड़ा दिया जाएगा। यकीनन मलिक महदूद मलिक दौलत को ये बताएगा कि बर्नार्ड था जिसने इस पर और इसके बेटे पर हमला किया, और जब हकीकत सामने आएगी तो ये जंग ही रुक जाएगी और जल्द ही बर्नार्ड और मलिक दौलत की कहानी खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।